कहा जाता है, स्रीमत भगवत गीता सिर्फ एक धर्म के लिए नहीं है, बलकि इसे धर्ती के हर इंसान को पढ़ना और समझना चाहिए, ताकि वो आपने जिंदगी में सुक, सांती और सफलता को प्राप्त कर सके। भगवत गीता में कुल 18 अध्याय हैं, और इन 18 अध्यायों में कुल 700 असलोग हैं, जो सभी के लिए पढ़ पाना थोड़ा मुस्किल हैं, इसलिए आज के इस बेहदी खास वीडियो में हम भगवत गीता के 108 विचारों के बारे में बात करने वाले हैं, जिनें जानकर आप गीता के 108 पावरफुल विचारों को, स्री कृष्ण कहते हैं कि मनुस्य को परिनाम की चिंता किया बिना, लोब लालच बिना, एवन निस्वार्थ और निस्पक्ष होकर अपने कर्तब्यों का पालन करना चाहिए, जिस तरह प्रकास की जोती अंधेरे में चमकती है, ठीक उ इस परकार मनुस्य से अपने पुराने बस्तर को त्याग कर नए बस्तर धारन करता है, ठीक उसी परकार आत्मा पुराने बेर्थ के सरीर को त्याग कर नए भौतिक सरीर को धारन करती है, कौन क्या कर रहा है, कैसे कर रहा है, और क्यों कर रहा है, इन सब से आप जितना दू प्रेम सदय माफी मांगना पसंद करता है और अहंकार सदय माफी सुनना पसंद करता है। विसयों के बारे में सोस्ते रहने से मनुस्य को उनसे आसकती हो जाती है। इससे उनकी कामना यानी इक्षा पैदा होती है और कामनाओं में बिधनाने से क्रोध की उत्पत्ती होती है। जिनकी बुद्धी में होता है उन्हें चिंता कभी नहीं सताती। अच्छे कर्म करने के बाबजूद भी लोग केबल आपकी बुराईयां ही याद रखेंगे। इसलिए लोग क्या कहते हैं इस पर ध्यान मत दो तुम अपना कर्म करते रहो। जितना हो सके खामोसी रहना अ तरदाईत तु लेता हूं। हे पार्थ जो लोग भक्ती में सर्धान नहीं रखते वह मुझे प्राप्त नहीं कर पाते। अता हुए इस भौतिक जगत में जनम मिर्तियों के मार्ग पर बापस आते रहते हैं। अच्छी नियत से किया गया कारे कभी ब्यर्थ नहीं जाता और उसका फल आपको जरूर मिलता है। भगवान स्री कृष्ण कहते हैं कि वह किसी का भाग नहीं बनाते हर कोई अपना भाग खुद बनाता है। आप आज जो भी कर्म कर रहे हो उसका फल आपको कल प्राप्त हो अधिकार है किन्तु कर्म के फलो के तुम अधिकारी नहीं हो क्योंकि तुम ना तो कभी अपने आपको अपने कर्म के फलो के कारन बनो और ना ही कर्म करने में आसक्त हो जाओ। अपेतु सही कर्म हुआ है जिसका उदेश कभी गलत ना हो। संसार में कोई भी मनुस सर्वगुन संपन्य नहीं होता इसलिए कुछ कमियों को नजन दास करके रिष्टे बनाए रखे। पुर्णता के साथ किसी और के जीवन की नकल करके जीने की तुल्ना में अपने आपको पहचान कर अपुर्ण रोप से जीना बहतर है। जब भविस से धूंदला पढ़ने लग जाता है तब आपको अपने बरतमान में ध्यान केंद्रित करने की आवस्यक्ता है। कोशिस कर हल निकलेगा, आज नहीं तो कल निकलेगा, अर्जुन के तीर सासाध मरवस्तल से भी जल निकलेगा। जीवन की सब से बड़ी गलती वही होती है, जिस गलती से हम कुछ सीख नहीं पाते। जब हमारा मन कमजोर होता है तो परिस्थितियां समस्या बन जाती है और जब हमारा मन इस्तिर होता है तब परिस्थितियां चुनावती बन जाती है और जब हमारा मन मजबूत होता है तब परिस्थितियां अबसर बन जाती है। मनुस्य की मानवता उसी बक्त नश्ट हो जाती है जब उसे दुसरों के दुखी पर हसी आने लगती है। हे भरत बंसी, सरीर में रहने वाले का बद कभी नहीं किया जा सकता, अता तुम्हें किसी भी जीब के लिए सोक करने की आवस्यक्ता नहीं है। समय यही सिखाता है कि जिंदगी किसी का इंतजार नहीं करती और नहीं किसी के लिए रुख सकती है। जिंदगी खेलती भी उसी के साथ है जो खिलारी बहतरीन होता है। दर्द सबकी एक जैसे हैं मगर हौसले सबके अलग-अलग हैं। कोई हतास होकर बिखर जाता है तो कोई संघर्स करके निखर जाता है। मनुस्त्य को अपने कर्मों से संभावित परिनामों से प्राप्त होने वाली बिजय या पराजय, लाव या हानी, प्रसनता या दुख इत्यादी के बारे में सोच कर चिंता से ग्रसित नहीं होना चाहिए। यदि आप अपनी गलतियों से कुछ सीखते हैं तो गलतियां सीडियां हैं और अगर नहीं सीखते तो गलतियां सागर हैं। वा उतने ही गहराई से अपनी बुद्धी का परियोग कर सकता है। निंदा से घबराकर अपने लक्ष को कवी न छोड़ो, क्योंकि लक्ष मिलते ही निंदा करने वाली की राय बदल जाती है। आपकी हार और जीत आपकी सोच पर निर्वर करती है। इसलिए मान लो तो हार ही होगी और ठान लो तो जीत तो पक्की ही है। सबसे समझदार और इस्थिर बुद्धी वाला ब्यक्ती वही होता है जो सफलता मिलने पर अहंकार में नहीं आता और विफल होने पर गम में नहीं डोबता। अगर आपकी परसंसा हो रही हो तो आपको ज्यादा साफधान डहने की जरुरत है। जीवन में कभी भी किसी से अपनी तुलना मत कीजिए। आप जैसे हैं सर्वस्रेष्ट हैं। मन उससे अपने विश्वास से निर्मित होता है। जैसा वह विश्वास करता है वैसा ही वह बन जाता है। जिसने मन को जीत लिया, उसके लिए मन सर्वस्रेष्ट मीत्र है। किन्तु जो ऐसा नहीं कर पाया, उसके लिए उसका मन उसका सबसे बड़ा सत्रू बन जाता है। नकरात्मक बिचारों का आना तै है, पर अंतु यहाँ आप पर निर्वर करता है कि आप उन्हें कितना महत्तो देते हैं। हमेशा याद रखना, बहत्रे इन दिनों के लिए बुरे दिनों से लड़ना पड़ता है। जीबन में कुछ भी अस्थाई नहीं है, इसलिए स्वयम को अधीक तनाव गरस्त ना करें, क्योंकि परिस्तितियां चाहे कितनी ही खराब क्यों न हो, बदलेंगे जरूर। संसार में परिसानी देने वाली की हस्ति कितनी भी बड़ी क्यों न हो, पर भगवान की क्रिपाद्रिष्टी से बड़ी कभी नहीं हो सकती। प्रेडना का सबसे बड़ा स्रूत आपके अपने बिचार हैं, इसलिए बड़ा सोचो और खुद को जीतने के लिए हमेशा प्रेडित करो। जोना हो समुद्र सुखाता नहीं है जहां आपकी कोई कीमत नहीं वहाँ पर रुकना अनुचित है चाय हुआ किसी का घर हो या किसी का मन जब कोई हाथ और साथ दोनों ही छोड़ देता है तब कुद्रत कोई ना कोई उंगली पकड़ने वाला भेज देता है उन्हीं का नाम जो मन को नियंत्रित नहीं करते उनके लिए वह मन सत्रो के समान काड़ी करता है हे अरजुन वख्ति जो चाहे हिए बन सकता है यदि व विश्वास के साथ एक्षित बश्तू पर लगातार चिंतन करे सिर्फ दोनिया के सामने जीतने वाला ही बिजयता नहीं होता बलकि किन रिस्तों के सामने कब और कहां पर हारना है यह जानने वाला भी बिजेता कहलाता है जो लोग बुद्धी को छोड़ कर भाबनाओं में बह जाते हैं उन्हें हर कोई मुर्ख बना सकता है बक्त से पहले मिली चीज अपना मुल्य खो देती है और बक्त के बाद मिली चीज अपना महत्तों मनुस्य को अपने कर्मों से संभावित, परिनामों से पराप्त होने वाली बिजय या पराजय, लाव या हानी, प्रसनता या दुख, इत्यादी के बारे में सोच कर चिंता से ग्रसित नहीं होना चाहिए। आत्मा पुरानी सरीर को वैसे ही छोड़ देती है, जैसे मनुस्य पुराने कपड़े को उतार कर नए कपड़े धारन कर लेता है। जैसे जल में तैरती नाव को तुफान उसे अपने लक्ष से दूर ले जाता है, ठीक वैसे ही इंद्रिय सुख मनुस्य को गलत रास्ते की ओर ले जाता है, आपका विश्वास एक परवत को भी खिसका सकता है, लेकिन आपके मन का संदे दुसरा परवत खड़ा कर सकता है, हमारा खुद पर विश्वास होना बहुत ही जरूरी है क्योंकि हम अपने रास्ते पर खुद चलते हैं, बक्त कभी भी एक जैसा नहीं रहता, तुम्हारे मन का परिवर्तन ही तुम्हारे दुखों का अंत है, खुद को कमजोर कभी नहीं समझना चाहिए, अगर आप गिरते हो तो उटने का प्रियास करो, लरो पूरे निष्ठा से अपना कर्तब भी अपना कर्म निवहाओ, बांकी सब मुझ पर छोड़ दो, हो सकता ह हर दिन अच्छा ना हो, लेकिन हर दिन में कुछ न कुछ अच्छा जरूर होता है, धैड़ी रखें, कभी कभी आपको जीवन में सबसे अच्छा पाने के लिए सबसे बुरे दोर से गुजरना पड़ता है, रोना बंद करो, अपनी तकलिफों से खुद लरना सीखो, क्यों की साथ देने बाले भी समसान से आगे नहीं जाते, समय जब न्याय करता है, तब गवाहों की आवस्यक्ता नहीं पड़ती है, एक उपहार तभी असली और पवित्र है, जब वो हिर्दय से किसी सही बैक्ती को सही समय और सही जगह पे दिया जाए, और जब उपहार देने व की पूजा भी पूरे विश्वास के साथ करने के इक्षा रखता है, तब मैं उसका विश्वास उसी देपता में द्रिड कर देता हूँ, उदह किसी का भी आचानक नहीं होता, सुर्य भी धीरे धीरे निकलता है, और उपर चड़ता है, धैड़ी और तपस्या जिसमें है, वही संसार को प्रकासित कर सकता है, हे अरजुन, स्वर्ग प्राप्त करने और वहां कई बरसों तक बास करने के पस्चात, एक और सफल योगी को पुना एक पवित्र और सम्रिद कुटुम में जन्म होता है, सब्द उतनी ही बाहर निकलने चाहिए, जितने बापस भी लेना खुस होता है, सेवा सब की करो, मगर आसा किसी से मत रखो, क्योंकि सेवा का सही मुल्य इस्वर ही दे सकते हैं, जब सत्य की असत्य से लडाई होगी, तो सत्य अकेला खड़ा होगा, और असत्य की फौज लंबी होगी, क्योंकि असत्य के पीछे मुर्खों का जुन्ड भी ह अकेले रहना तुम्हें यह भी सिखाता है कि बास्तब में तुम्हारे पास स्वेन के अलावा और कुछ भी नहीं है। एक वो जो सक्तिसाली होकर भी छमा कर देते हैं और दूसरे वो जो दरीद रहोकर भी कुछ दान करते हैं। और जो होगा वह भी अच्छा ही होगा। खत्म हो जाएगी जिस दिन हमें यकीन हो जाएगा कि हमारा सारा काम इस्वर की मरजी से होता है। बिपती में धैरिये, बैभब में दया और संकट में सहन सीलता ही स्रेश्ट बैक्टियों का लक्षन है। जो बैक्ती असपस्ट और सीधी बात करता है, उसकी बानी कठोर जरूर होती है। लेकिन वह कभी भी किसी के साथ छल नहीं करता। जो अच्छा लगे उसे ग्रहन करो, जो बुरा लगे उसे त्याग, फिर चाहे हो वो बिचार हो, कर्म हो या मनुस्य। बुराई बरी हो या छोटी हमेशा बिनास का कारण बनती है, क्योंकि नाव में छेट छोटा हो या बड़ा, नाव को ही डुबो देती है। मेरा परमभग, जो हमेशा अस्मरन या एक चित मन से मेरा पूजन करते हैं, मैं ब्यक्तिगत रोप से उनके कल्यान का उत्तरदाईत तुलेता हूँ। जो दान बिना सतकार के कुपात्र को दिया जाता है, वो तमस दान कहलाता है। परिवार और समाज दोनों ही बरवाद होने लगते हैं, जब समझदार मौन और ना समझ बोलने लगते हैं। हरे क्रिष्णा